नमस्कार दोस्तों आपके नमबर के अकोर्डिंग आपके घर या फिर आपका फ्लैट नमबर भी आपको कुछ बताता है चानिए आज मेरी इस वीडियो के तौरान की कौन सा फ्लैट नमबर आपके लिए लगी है नमबर एक यदि आपके फ्लैट नमबर नमबर एक है तो वहे आपके लिए लगी होगा क्योंकि यह सूरे का नमबर है और आपको उचाय तक लेके जाने वाला भी नमबर माना जाता है और यदि आपके flat number 10 है तो वहे आपका सामाने होता है कभी उचा उड़ा देता है या कभी वहे नीची गिरा देता है यदि आप अपनी कारें में सफलता चाहते हैं तो आपका लगी एक नमबर या फिर 19 नमबर के ही flat खरी दे और यदि आप 46 नमबर या फिर 47 नमबर के flat खरी सकते हैं यदि आपका lucky नमबर 7 है आपकरते हैं नमबर 2 की यदि आपका नमबर 2 है तो आप बहुत ज़्यादा आलस से और depression के सिकार होंगे और अपनी काम को ज़्यादा तर रूची लेकर नहीं करते हैं लेकिन अगर आप देखें तो आपके दुनियादारी का नमबर माना जाता है आपको धार्मीक में जितनी भी चीजे होती हैं जो आपके धार्मीक में दुनिया के सारी बाते आजाएं तो वहें उनके लिए खास होती हैं और वहें उन चीजों में ही ज़्यादा रुची रखते हैं नमबर 3 यदि आपका नमबर 3 हैं तो आई हैं विरस्पती का दिन माना जाता है विरस्पती के दिन पर 12 नमबर के फ्लेट जो भी आगर आप खरीद रहे हैं तो 12 नमबर के फ्लेट से थोड़ी दूरी वरते ही क्योंकि ये हैं खो देने की निशानी वरत रता है और उसकी अकॉर्डिंग देखा जाएं तो ये हैं खो तक भी माना जाता है आप जो भी चीजे पाना चाते हैं तो वहें आप खो देंगे क्योंकि ये हैं नमबर आपको कभी भी उस उमिक तक पहुशने ही नहीं देगा और ये हैं सबसे ज़्यादा असुब नमबर भी माना जाता है नमबर पंच ये आपका लगी नमबर पंच है तो आप 14 नमबर के फ्लेट को खरी दे ये आप किसी फ्लेट को खरी नहीं दियां रखें के 14 नमबर का ही फ्लेट खरी दे क्योंकि यह बहुत ज़्यादा सफर भी कराएगा उसके साथ साथ आपको सफलता भी प्रदान करेगा जो भी आपके कारे में बहुत ज़्यादा परिशानिया हो रही है वह भी आपकी पूरी हो जाएंगी लेकिं ध्यान रखे कि अपनी घर के नमबर के आगे आप कोई भी अंग्रेजी वर्माला लगा सकते हैं ऐसाब करने से जो भी आपके कारे होंगे बहुत सफल हो जाएंगे नमबर चार यदि आपका लखी नमबर चार है और आप फ्लैट करने की सोच रहे हैं तो इस नमबर से बिलकुल ही दूर हैं क्योंकि ऐसे नमबर आपको कोट कचेरी के ही चक्कर लगवाते रहेंगे या फिर आपके घर में कोई ऐसी घटना इखटी नहींगी जिसकी वज़ा से आपको हमेशा आदालत या फिर कोट कचेरी में ही जाना पड़ सकता है तो आप इस नमबर से दूर रहें ताकि आपको इन चीज़े से कोई भी रिस्ता न रहें यदि आपका लगी नमबर 6 है तो आप 15 नमबर से दूर रहें तीन और आठ वाले जिनके नमबर हैं वह सबसे ज़्यादा लगी मारे जाते हैं क्योंकि उनका च्छे नमबर वाले सुटेवल है और उनको कोई भी परशानी नहीं हो सकती यदि वह सफलता के रहा पर चल पड़े हैं तो उनके लिए जरूरी है कि आप 15 नमबर का ही फ्लैट खरे दें लेकिन कुछ लोग हैं जिनके लिए 15 नमबर का फ्लैट अच्छा नहीं माना जाता है जैसे कि छो नमबर वालों के लिए 6 नमबर यदि आपका लखी नमबर 6 है तो आप 15 नमबर का फ्लैट से दूरी बढ़तें नमबर साथ यदि यह हैं नमबर आप खरीद रहे हैं या फिर इस नमबर का फ्लैट खरीद रहे हैं तो अध्यात में खोता है आपके यदि रूची है भगवान में जादा रूची हो और आप उनके शोत वगरा पढ़ने में जादा रूची रखते हैं तो आपके लिए सबसे फ्लैट को खरीदे ताकि आपको उसका नेगेटी परवाव देखने को ना मिली नमबर 9 वैसे तो ये है सूरे का नमबर माना जाता है और बहुत ज़्यादा चोशीला नमबर माना जाता है यदि आप इस नमबर के अपोड़ी अपना फ्लैट नमबर खरीद रहे हैं तो उसमे ये ध्यान रखें कि फ्लैट नमबर या तो 27 या 36 या फिर 45 होना चाहिए 3, 6 और 9 नमबर वाले वैक्तियों को सबसे ज़्यादा सूटेवर ये ही फ्लैट करेंगे और उनके जो भी कारें हैं वह भी सफर हो जाएंगे तो ये हैं आपके लखी नमबर के अनुसार आपके फ् करेंड सब्सक्राइब करना आपूलेगे तो